दोस्तों, भारत ने अपने उस हथियार को बनाकर तैयार कर लिया है जो बिना रुके 90 दिन तक लगातार किसी भी ऑपरेशन को अंजाम देने में सक्षम होगा। दरअसल इस समय भारत लगातार सूडो सैटेलाइट को बनाने की कोशिश में लगा हुआ है। सूडो सैटेलाइट वो सैटेलाइट होती है जिनको ड्रोन की तरह इस्तेमाल किया जाता है। इन सैटेलाइट की सबसे खास बात यह होती है कि ये बिना रुके कई कई महीनों तक दुश्मन देश के ऊपर निगरानी रख सकती है और इनको एक ड्रोन की तरह ही ऑपरेट किया जाता है। और भारत के अंदर इन सूडो सैटेलाइट का बनाने का काम एचएएल और new space research and technology को मिला है। वहीं पर दूसरी तरफ नेशनल स्पेस लेबोरेटरी भी इसी तरीके की सूडो सैटेलाइट को बना रही है। लेकिन अब कुछ वीडियोस में देखा जा रहा है कि new space research and technology ने इन सूडो सैटेलाइट को बनाकर तैयार कर लिया है। Even new space research and technology की तरफ से तो इन सूडो सैटेलाइट के सब स्केल डेमोन्स्ट्रेटर डेवलपमेंट टेस्ट भी शुरू कर दिए गए हैं और इस टेस्टिंग के दौरान इस सूडो सैटेलाइट को इंडिपेंडेंटली उड़ाकर भी देखा गया है। और फिलहाल जो इन सूडो सैटेलाइट की टेस्टिंग चल रही है, इस टेस्टिंग के दौरान इस सूडो सैटेलाइट को ऑटोनोमस मोड में उड़ाकर देखा गया है और जल्द ही इस सूडो सैटेलाइट का हमें पहला प्रोटोटाइप भी देखने को मिलेगा। जो हमारी सूडो सैटेलाइट होने वाली है, इस सैटेलाइट की पंखों की चौड़ाई उनसठ मीटर होने वाली है, जिससे आप खुद ही अंदाजा लगा सकते हैं कि ये सूडो सैटेलाइट कितनी ज्यादा बड़ी होने वाली है। और फिलहाल जिस सैटेलाइट के ऑटोनोमस मोड में परीक्षण किए गए हैं, ये सैटेलाइट प्रोटोटाइप वाली सैटेलाइट से काफी छोटी है। इस सैटेलाइट की पंखों की चौड़ाई सात दशमलव पांच मीटर है और जैसे ही सूडो सैटेलाइट के सभी परीक्षण पूरे कर लिए जाएंगे, उसके बाद इसका फेज टू शुरू होगा, जिसके दौरान इस सूडो सैटेलाइट की पंखों की चौड़ाई को 16 मीटर कर दिया जाएगा और इसके बाद फेज थ्री स्टार्ट होगा, जिसमें इस सूडो सैटेलाइट के पंखों की चौड़ाई को 24 मीटर कर दिया जाएगा और इसके बाद में जो मॉडल बनाया जाएगा उस मॉडल के पंखों की चौड़ाई उनसठ मीटर होगी। इस सूडो सैटेलाइट को आप एक तरीके का ड्रोन भी समझ सकते हैं जो सूर्य की रोशनी से चार्ज होकर पैंसठ हजार फीट की ऊंचाई तक उड़ान भरने में सक्षम होगा। इस सूडो सैटेलाइट को स्पेशली जासूसी करने के लिए बनाया जा रहा है। और इस सूडो सैटेलाइट की एक खास बात यह भी होने वाली है कि जो हमारा कैट्स प्रोग्राम होने वाला है उसमें आपने जो इन्फिनिटी ड्रोन का नाम सुना है उसी को हम सूडो सैटेलाइट बोलने वाले हैं, यानी कि सूडो सैटेलाइट का इस्तेमाल हम अपने कैट्स प्रोग्राम में भी करने वाले हैं। और ये सूडो सैटेलाइट बिना रुके 90 दिन तक किसी भी देश की अच्छे से जासूसी कर सकती है और जासूसी के मामले में ये भारत की कैपेसिटी को चार चांद लगाने वाली है। आपको भारत की ये सूडो सैटेलाइट कैसी लगी, इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। थैंक्स.